Hello friends, welcome back to Nancy's All-in-One channel once again और आज का एक इंटर्व्यू मैं फिर से लेकर आ गई हूँ और आज का इंटर्व्यू भी Yes Madam के बारे में ही है आज मेरे साथ जो जुड़े हैं उनका नाम है मादूरी जी गंगाराम यामा और ये भी Yes Madam में काम कर चुके हैं और मैं उनको मेरे चैनल में वेलकम करना चाहूंगी मादूरी जी वेलकम टू माई चैनल Thank you so much ma'am, मुझे इतनी अच्छा उपर्चुनिटी दी है आपने तो सबसे पहले तो ये पूछना है कि Yes Madam कब जॉइन किया था Actually क्या है हम लोग करोन के बाद ना गाव चले गए थे हमारा गाव तेलंगाना है तो फिर वाहस से मैं दो साल बाद आई मैं तो उससे पहले ही जोग मतलब करती थी अपना परस्नली करती थी तो करोन के बाद तो पता है आपको कैसी सिच्वेशन हो गई थी सबकी कोई गाव चले थे ते कोई चला गए तो मेरी पूरी फैमिली हम सब गाव चले घयते तो उदर रहे ही दो साल फिर दो साल बद मैं अकेली आई फिर मैंने अपना सारा सेटप किया, सब कुछ किया, फिर मैं अपना पर्सनली काम भी करती थी परलर का, फिर मैं जब साथ ही साथ ऐसे लगा कि मुझे अपने काम को और ज्यादा अच्छे से बढ़ाना चाहिया अगे, तो उसके लिए मुझे कुछ ऑप्शन नहीं मिल रहा थ तो एक दिन में फेस्बुक देख रही थी, तो फेस्बुक में मुझे, वह एड साते है ना अलग-अलग कंपनियों से, तो ऐसे इस मैडम का एड आ रहा था, तो मैंने उसको जॉइन करकी देखा, तो उसमें मैंने क्लिक कर दिया, तो ऐस मैडम का मुझे कुछ दिनों होता है, ब्यूटीशन है क्या, वह सब उन्होंने सारे मुझे सवाल कुछे, फिर उन्होंने मेरा इंटर्व्यो का डेट फिक्स किया, फिर मैं इंटर्व्यो को गई, फिर हमारी जो ट्रेनर थी समीता कुलकरनी, उन्होंने मेरा इंटर्व्यो लिया, फिर मुझे ट्रेनिं में डाला गया, मेरे ट्रेनिंग फंद्रा दिन के ट्रेनिंग थी, पन्रा दिन के बाद हमारा पंद्रा दिन के लिया गया गया फिर ग्जाम के बाद फिर मेरा अटरा मही से मेरा जोब शुरू होगा, 18 मही 2023 माम जो नवी मुंबे में जो असमेन मैं उसमें से पर्सनल केर असमे ब्यूटी का क्वाम होता है, उसमें से पर्सनल केर जोर्णर में गिंते हैं? हाँ, ब्यूटी में आपको सिब क्या आएगा, हाइब्रो, थ्रेडिंग, हैर कलर अपलाई, वैक्सिंग, मेनिक्यूर, पेडिक्यूर, और ब्राइडल के लिए कुछ-कुछ सर्विसेस है, जैसे बॉड़ी पॉलिशिंग वगर यह वो आती है, बाकी मेकप या बॉड़ी मस् अच्छा था, मैंने जितना भी एस मैडम से कमाई की थी, वह मैंने अपनी ममी के इलाज में लगाया, मेरे डैडी को भी बहुत अच्छा लगा, लेकि मैं काम नहीं छोड़ना चाती थी, मुझे छोड़ना पड़ा, ममी के के लिए, अगर मैं नहीं छोड़ती तो, आज मेर मेरी ममी ठीक नहीं हो पाती, आज मेरी ममी बिल्कुल ठीक है, वह खाना बनाती है, अब कुछ करती है, आज भी मुझे बहुत सारी तैयारी करनी थी, तो उसके लिए ममी ने हेल्प की, अच्छा, और आप वापस से येस मैडम जॉइन नहीं कर सकते, आपने छोड़ दिया ह मैं जाइन करना चाहती हूँ, लेकिन अभी मेरा कैसा हो गया है, मुझे ऐसे लग रहा है, अभी मैने छोड़ दिया, येस मैडम वाली मुझे लेंगे या नहीं लेंगे, फिर वापिस से शुरू से स्टार्टिंग करना पड़ेगा न, तो कोई बात नहीं बात नहीं बात अगर ले लिया तो, और अर्निंग किस हसाब से हो जाती है, आप अभी परसनल करते हो, तो उसकी अर्निंग ज्यादा बेटर है या येस मैडम की ज्यादा बेटर है, मैं देखिए, परसनल में आपको वोई लोग जो बुलाते हैं, जो आपको जानते हैं, या फिर सालों से आपके पास service layer है, वोई लोग आपको बुला सकते हैं, लेकिन एस मैडम में कैसे आपको client डूलने की जरूरत नहीं है, आपको company, एस मैडम खूर आपको customer देती है, सिर्भ आपको जाना है, अपना काम करना है अच्छे से, और निकलना है भाह से, परसनल में इतना income नहीं हो स अगर यस मैडम में आप जाते हो, अगर आपकी service अच्छी है, आपका काम से सब लोगों को satisfaction हो रहा है, तो ऐसे भी customer आपको दुगारा भुलाएंगी, और company आपका rating देखती है, कि आपका rating कहा तक जा रहा है, आपका काम कैसा है, उस हिसाब से भी company आपको ज्यादा से ज्या अभी मैंने दिन का 4 हजर भी कमाया है, अभी 6 हजर भी कमाया है, अगर आप अच्छे से क्लाइन को हैंडल खरते हो, अगर अपको लीड के पिछे लीड आती है, सुवह दस बजे से लेके शाम को 6 बजे तक, याराद को 9 बजे तक, तो आप 10 हजर के ऊपर भी कमा सकते हो अस पर देरे दे मेरी बढ़ गई थी क्योंकि मुझे बहुत लोग बुलाते थे सर्विस के लिए, तो कमपनी मुझे भेजती थी ज्यादा जग़ पे, अपना Yes Madam जो है ठाना अंदेरी साइड में ज्यादा चलता है और हम नवी मुंबए में कैसे छे लड़किया थी Yes Madam की तरफ से और पूरा मतलब करना है तो आपको ही बेचते होंगे तो इसले मुझे लीड्स भी ज्यादा आती थी तो कमाई तो मेरी अच्छे से ही हुए ज्यादा ही हुए लेकिन मैं थोड़ा हिसाब नहीं रख पाई जित उक्ता हे जो को इस साईन शारे पॉजिटिव आनुभाव है मे तो मैम सारे पॉजिटिव ही अनुभाव है मैं एक कुष्टमर को थोड़ा मेरा वैक्सिंग अच्छा नहीं लया पता नही हर कोई कस्टमर अश्या नहीं होता है यह competitive jeweりं होंगले merah service हमबल क्लाइंट के लोग थे बहुत अच्छे लोग मिली अच्छा और आप जब जॉइन करते हो तो आपको कुछ पैसे बरने पड़ते हैं देखें मैं जब गई थी एस मैंडम में इंटर्वी देने के लिए फिर मेरा इंटर्वी लेने के विवाद मुझे बताया गया था कि जैसे कॉस्चुम है अमरे एस मैंडम का उसके लिए कुछ करना पड़ता है जैसे ट्रेनर है आपके ट्रेनिंग लेगी तो उसका भी आपको कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा न तो इतनी ज्यादा फीज है मतलब उसको नहीं आता है कुछ भी जीरो अपना ब्यूटी को कोई भी काम नहीं आता है थेड़ बेजिक से ही सारा कुछ सीखना है हां सीखना है तो पिर उनका कुछ चारजे सालंग होगे वो तो मुझे नहीं मालम क्यूंकि मैं इस फिल्ड में काफी पुरानी हूँ हू तो मुझे वैसी को बश्यात नहीं आई अभी आप अपना पर्सनल करते हो अभी मैं थोड़ा पर्सनल कर रही हूँ यहां जोड़ने के बद क्यूंकि मम्मी के तरफ भी धयान देना था मम्मी की के चार करनी थी तो मैं उसके साथ-साथ वो एक ही लेती थी पुरे दिन में म आखी सब जाने दियो और उसी में कंटीनीव करो है कर सकते माम अभी मैरी मुरी थी अफोग अभी मैं कर सकती हुटा मुझे थोड़ा मेरा सिच्वेशन थोड़ा अलग था मैं बोल नहीं सकती थी और मुझे घल्प एम यहां रीद हो सब कुछ मुझ मुझे अकिली कोई करन तो अगर कोई है कि जुसको यस मैडम जॉइन करना है तो क्या सलाद होगे आप उनको यस मैडम जॉइन करना है तो बहुत अच्छी बात है उन लोगों के लिए जो भी जॉइन करना चाहते हैं कर सकते क्योंकि आजकल जो सिच्वेशन चल रही है हमारी कोरोन के बाद कि किसी क कि अच्छी नहीं हो रही है, किसी के हजबन की जॉब चेली गई है, तो वो लोग जोईन कर सकते हैं, बहुत अच्छी इंकम है आपे, देखो आप खुद को सपोर्ट करोंगे ना तो आप अपनी फैमिली को भी सपोर्ट कर सकते हो, और आज का डेटी ऐसा है, मतलब आज पल करते हैं, था सट पे रहे हैं, आप या पडना प्नि फैमिली को भी सपोर्ट को डिखा तो आप जरूरर यस मैनम जोइन केजिये, यस मैनम में कुछ हैसा मतलब यह नहीं है, कि कुछ नइस हो जा गएगा, कुछ ऐसा कर देगी, कंपनी ब्लोग कर देगी यह कुछ यह कर दे अच्छा रखिए और जिनको भी एस मैंडम जोइन करना है सबसे पहले तो एक चोटा मोटा कोर्स कर ले परसनल केर का जिसमें जैसे आइबरो आगया, वैक्सिंग आगया, मेनिक्यूर पेडिकेर आगया, थोड़ा कलर अप्लिकेशन का आगया, ऐसे परसनल केर के भी छोटे- जादा है, तो आपको अच्छे से करते हो लोग, हर चीछ सिखाते है, तो थैंक्यू सो मच माधुरी जी मुझे इंटर्व्यू देने के लिए, इतनी सारी इंफर्मेशन और आपका अनुभव शेयर करने के लिए, थैंक्यू सो मच मैम, आपने भी मुझे बहत अची